आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
सो इस क्वेश्चन में हम लोगों से कह रहा है कि how many monocarboxylic acids are possible which on decarboxylation form isopentane ठीक है? हम लोग को बताना है कि कितने ऐसे monocarboxylic एसिड पॉसिबल है जिनमें, जिसमें जब हम decarboxylation या फिर C double O H group carboxyl group का कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप का रिमूवल करेंगे तो वो हम लोग को रिमेनिंग कंपाउंड जो बचेगा वो क्या देगा? iso-pentane ठीक है? तो चलिए हम लोग स्ट्रक्चर को बनाते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या बना लेते हैं? सबसे पहले हम लोग iso-pentane बना लेते हैं, ठीक है? तो अगर मैं iso-pentane iso-pentane का स्ट्रक्चर बनाऊँ तो वो किस तरीके से बनेगा? तो iso-pentane का स्ट्रक्चर हमारा कुछ इस तरीके का बनेगा, ठीक है? सी एच थ्री यहाँ होगा C H C H three C H two and then C H three ये हमारा कैसा स्ट्रक्चर हो गया? ये हमारा स्ट्रक्चर हो गया iso-pentane का। आप देखते हैं कि कार्बोक्सिलिक ग्रुप कहाँ कहाँ लग सकता है। देखिए, एक यहाँ लग सकता है, एक यहाँ लग सकता है, एक यहाँ लग सकता है और ये दोनों कार्बन सेम है तो एक यहाँ या फिर एक यहाँ लग सकता है, ठीक है। तो चलिए हम लोग स्ट्रक्चर्स बनाने की कोशिश करते हैं सारे कौन कौन से जो जो भी पॉसिबल है। देखिए, जो फ़र्स्ट स्ट्रक्चर बनेगा अपना, वो हमारा स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके का बन जाएगा। C H three C H C H three C H two C H two and then C double O H ये पहला स्ट्रक्चर बन गया। दूसरा स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करता हूँ। ओके तो दूसरा स्ट्रक्चर हमारा कुछ इस तरीके से बन जाएगा। सी एच थ्री से स्टार्ट करते हैं तो C H three C H C H three C H और यहाँ सी एच थ्री और यहाँ पे क्या लगा दिया हमने? सी डबल ओ एच ठीक है, ये दोनों कंपाउंड हम लोग कार्बोक्सिलिक एसिड देंगे। थर्ड बनाता हूँ, थर्ड का स्ट्रक्चर। ओके, जब थर्ड का स्ट्रक्चर बनाएँगे तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। C H three C C H three C double O H C H two and then C H three. ये थर्ड स्ट्रक्चर बन गया और आखिरी फोर्थ पॉसिबल स्ट्रक्चर क्या है? फोर्थ पॉसिबल स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से होगा। C H three C H C H two C double O H C H two and then C H three ठीक है? तो ये फोर डिफरेंट पॉसिबल जो बन सकते हैं हमारे मोनोकार्बोक्सिलिक एसिड्स जो which on decarboxylation will give isopentane तो अपने हिसाब से आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा option D that is four तो यहाँ लिख दे रहा हूँ मैं answer answer will be option D okay thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।